हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे biology से जो टॉप हंड्रेड क्वेश्चन बार बार एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं, उन्हीं क्वेश्चन को आज हम डिस्कस करेंगे। इन क्वेश्चन को प्रीवियस ईयर और एनसीईआरटी प्लस लूसेंट इनको बेस मान के हमने सिलेक्ट किया है। ये क्वेश्चन वही है दोस्तों जो काफी बार पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर मतलब एग्जाम के अंदर। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं इन क्वेश्चंस को। Science बहुत ज्यादा वेटेज रखता है और Science के अंदर biology सबसे ज्यादा वेटेज रखती है किसी भी एग्जाम के अंदर। तो चलिए देखते हैं। और हाँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आपको कंप्लीट जीएस पढ़ना है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमने यहाँ पे हिस्ट्री पॉलिटी की क्लासेस स्टार्ट कर रखी हैं। हिस्ट्री में एंशिएंट हिस्ट्री कवर है, मेडिवल हिस्ट्री स्टार्ट है और स्टेटिक जीके और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हमने यहाँ पे स्टार्ट कर रखी है। चलिए, अगर इस लेक्चर की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को चैनल को जाके ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप पिछली सारी पीडीएफ और ये वाली पीडीएफ डाउनलोड करके रिवाइज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है, खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध ज्ञात स्रोत कौन से हैं जिनमें सबसे ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है? वो ज्ञात स्रोत कौन कौन से हैं? वो हैं सोयाबीन और मूंगफली। अब कई लोग सोचते हैं कि जैसे नॉनवेज होता है उनमें ज्यादा प्रोटीन होता है, लेकिन ये बात गलत है। सबसे ज्यादा प्रोटीन के स्रोत सोयाबीन और मूंगफली, जिनको ग्राउंडनट्स बोलते हैं, इनके अंदर सबसे ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, उस विटामिन का नाम बताइए जो हमें केराटोमलेशिया रोग से बचाता है। केराटोमलेशिया रोग दोस्तों ये आंखों से रिलेटेड है। हमारी आंख के अंदर जो कॉर्निया होता है, कॉर्निया के ऊपर एक सफेद रंग की या येलो से कलर की परत जम जाती है, उसी को हम केराटोमलेशिया बोलते हैं। और ये किसकी कमी से होता है? ये विटामिन ए की कमी से होता है। तो विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है ये, ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ और कौन से रोग होते हैं आंखों से रिलेटेड? एक जेरोफथेल्मिया होता है और नाइट ब्लाइंडनेस जिसे रतौंधी बोलते हैं, ये भी विटामिन ए की कमी से होते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से बांझपन होता है? बांझपन होता है दोस्तों विटामिन ई की कमी से। इसको हम टोकोफेरोल भी बोलते हैं। टोकोफेरोल विटामिन ई का साइंटिफिक नेम है ये। इसके साथ साथ विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन भी बोलते हैं, ब्यूटी विटामिन, ठीक है, किसको बोलते हैं? विटामिन ई को। आगे देखते हैं, कार्बोहाइड्रेट को डैश के रूप में भी जाना जाता है, यानी किसको कार्बोहाइड्रेट्स के रूप में जाना जाता है? ये होते हैं कार्बन के हाइड्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से होते हैं? वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं दोस्तों के, विटामिन ई, डी, ए, जिनको हम कीड़ा या इस ट्रिक से याद रखते हैं के ई डी ए, ये वसा में घुलनशील हैं। और पानी में घुलनशील कौन से हैं? वह है विटामिन बी और सी, ये पानी में घुलनशील हैं।
अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से दस्त के साथ त्वचा में सूजन या एक्जिमा हो जाता है? कौन से विटामिन की कमी से दस्त वगैरह होते हैं, त्वचा पर सूजन आ जाती है? यह है पेंटोथेनिक एसिड। पेंटोथेनिक एसिड कौन सा होता है दोस्तों? विटामिन बी फाइव को हम क्या बोलते हैं? पेंटोथेनिक एसिड। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कौन से पोषक तत्व ऊर्जा उत्पादक होते हैं? कौन से तत्व हैं जिनसे हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है? तो वो है कार्बोहाइड्रेट्स और वसा। अब कई प्रोटीन सोच रहे होंगे, प्रोटीन दोस्तों हमें एनर्जी नहीं देता, वो जो हमारे मसल्स होते हैं, जैसे हम वर्कआउट वगैरह करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो जो मसल टूटते हैं उनकी रिकवरी में वो हेल्प करता है प्रोटीन। ठीक है, जो हमें ऊर्जा देते हैं वो कार्बोहाइड्रेट और वसा ही होती है। और विटामिन क्या होते हैं? विटामिन जो दोस्तों हमारे शरीर को बीमारियों से बचाते हैं, यानी हमारे जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसको इंप्रूव करने में विटामिन काफी हेल्प करते हैं। एनर्जी कौन देता है? कार्बोहाइड्रेट्स और वसा। नेक्स्ट है, एक ग्राम ग्लूकोज से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? एक ग्राम ग्लूकोज से हमें 4.2 किलो कैलोरीज ऊर्जा प्राप्त होती है। नेक्स्ट, अमीनो अम्ल किसके संश्लेषण के लिए आवश्यक है? तो अमीनो अम्ल दोस्तों प्रोटीन सिंथेसिस के लिए आवश्यक होते हैं, प्रोटीन संश्लेषण के लिए अमीनो अम्ल जरूरी होते हैं। नेक्स्ट, यदि किसी व्यक्ति की रक्त वाहिकाओं की त्रिज्या घट जाती है तो उसका रक्तचाप कैसा होगा? रक्तचाप मतलब ब्लड प्रेशर। और रक्त वाहिकाएं जहां से हमारा रक्त होके जाता है और आता है, अगर उनकी जो रेडियस घट जाती है तो प्रेशर क्या होगा? अब हमें पता ही है, कोई पाइप है मान लो, पाइप की अगर हम रेडियस घटा देते हैं तो प्रेशर क्या होगा दोस्तों? बढ़ेगा। पानी ज्यादा तेजी से जाएगा ना, अगर पाइप को हम आगे से दबा देंगे, अगर रेडियस कम कर देंगे तो रक्तचाप क्या होगा? बढ़ेगा। नेक्स्ट, सबसे बड़ी श्वेत रक्त कणिका कौन सी होती है? श्वेत रक्त कणिका दोस्तों सबसे बड़ी होती है मोनोसाइट। नेक्स्ट है, कौन अशुद्ध रक्त को मानव हृदय तक पहुंचाता है? अशुद्ध रक्त को, यानी कि जो हमारा ब्लड होता है एक शुद्ध होता है स्टार्टिंग के अंदर, फिर वो जब पूरे शरीर में घूम के आता है वो अशुद्ध हो जाता है, तो उसको कौन पहुंचाता है हृदय तक? वो पहुंचाती है पल्मोनरी आर्टरी। आर्टरी दोस्तों वो होती है जो ब्लड को हार्ट से पूरे शरीर के अंदर लेके जाती है, इनको बोलते हैं आर्टरी। लेकिन जो अशुद्ध रक्त है उसको वापस लेके आती है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है, नेक्स्ट है, टीनिया सोलियम परजीवी के रूप में कहाँ रहता है? ये टीनिया सोलियम दोस्तों एक पैरासाइट है, ये कहाँ पे रहता है? ये सुअर की बॉडी के ऊपर रहता है। टीनिया सोलियम क्वेश्चन पूछा गया है इसलिए यहाँ पे डाला है। जानवरों की एक प्रजाति द्वारा इस प्रजाति के अन्य सदस्यों को आकर्षित करने के लिए छोड़े गए रसायन क्या कहलाते हैं? जब किसी प्रजाति के मतलब जानवर हैं वो उसी प्रजाति के अन्य सदस्यों को आकर्षित करते हैं तो वो कौन से रसायन छोड़ते हैं? उनको बोलते हैं फेरोमोन्स।
नेक्स्ट है, क्षय रोग संक्रमण किसके माध्यम से होता है? ये होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। क्षय रोग यानी कि टीबी किससे होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। आगे, निद्रा रोग वाहक कौन सा कीट होता है? निद्रा रोग जिसको हम क्या बोलते हैं? इंसोम्निया। इंसोम्निया बोलते हैं, यानी नींद वगैरह उसमें आना बहुत कम हो जाता है। तो ये कौन सा कीट होता है? ये होता है सीसी फ्लाई। टी इसमें साइलेंट है, इसको बोलते हैं सीसी फ्लाई। माइक्रोबायोलॉजी के पिता किसको माना जाता है? माइक्रोबायोलॉजी के पिता ये माना जाता है एंटोनी वेन ल्यूवेनहोक को। किसकी खोज की थी इन्होंने? इन्होंने की थी बैक्टीरिया की खोज। किन्होंने? एंटोनी वोन ल्यूवेनहोक ने। नेक्स्ट है मूसा पारादिसियाका। ये नाम याद रखना, मूसा पारादिसियाका किस पौधे का रासायनिक वैज्ञानिक नाम होता है? ये होता है केले के पौधे का। क्या? मूसा पारादिसियाका। रासायनिक ये जो साइंटिफिक नेम है दोस्तों, यहाँ से भी काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो इनको आप नोट करते रहिए। कोलंबिया लिविया किसका वैज्ञानिक नाम है? कोलंबा या कोलंबिया लिविया ये कबूतर का वैज्ञानिक नाम है। आगे, गाजर का रंग नारंगी क्यों होता है? क्यों? क्योंकि इसके अंदर कैरोटीन पाया जाता है, इसलिए इसका रंग क्या होता है? नारंगी होता है। और गाजर के अंदर कौन सा विटामिन होता है? विटामिन ए इसके अंदर मिलता है दोस्तों, गाजर के अंदर। नेक्स्ट है, आरएनए का प्राथमिक कार्य क्या होता है? तो जो आरएनए होते हैं, राइबोन्यूक्लिक एसिड, ये प्रोटीन संश्लेषण में काम आते हैं। इनका मेन काम यही होता है, प्रोटीन सिंथेसिस। नेक्स्ट है, कौन सी ग्रीन हाउस गैस में सबसे अधिक ऊष्मा ट्रैप करने की क्षमता होती है? ऊष्मा ट्रैप का मतलब जैसे ऊपर से धूप आती है, हीट आती है, तो उसको मतलब वहीं पे ट्रैप कर लेती है, उसको वापस नहीं जाने देती। तो कौन सी ग्रीन हाउस गैस है जो सबसे ज्यादा ऊष्मा ट्रैप करने की क्षमता रखती है? वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसके बाद आती है कार्बन डाइऑक्साइड। केंचुए में आंखों की संख्या कितनी होती है? तो केंचुए में कोई भी आंख नहीं होती, उसके शरीर के ऊपर कुछ रिसेप्टर लगे होते हैं, बस उन्हीं से वो डिटेक्ट करता है कि मतलब रास्ते में क्या आ रहा है, क्या चीज है, क्या नहीं है। कोई आंख केंचुए में नहीं होती। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर का रक्तचाप कितना होता है? यानी कि बीपी, ये बीपी होता है दोस्तों 120/80। अब 120/80 का मतलब क्या, क्या है? 120 तब होता है जब दोस्तों हमारा जो ब्लड है वो हमारे हार्ट से जाता है, ठीक है, जब पंप करता है हार्ट तब जो ब्लड प्रेशर होता है उसको बोलते हैं 120। और जब वापस आता है शरीर, मतलब शरीर से, पूरे शरीर से हृदय के अंदर खून आता है, तब उसको बोलते हैं कि आने वाला या लोअर ब्लड प्रेशर, ये होता है हमारा 80। इसी रेंज के अंदर हमारा बीपी होता है 120 से 80 के बीच में। नेक्स्ट है, जब रक्त वाहिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाती हैं तो रक्त के थक्के कौन बनाते हैं? ये बनाते हैं प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स रक्त के थक्के बनाने में काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। और कौन सा दोस्तों विटामिन होता है जो रक्त के थक्के को जमने में हेल्प करता है? वो होता है विटामिन के।
नेक्स्ट है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं? जो मनुष्य की खोपड़ी होती है, सिर, उसमें होती है आठ हड्डियां। वैसे अगर टोटल बात करें, जो हमारा फेस और हमारा सिर लगा के, गला वगैरह सारा लगा के, इसके अंदर टोटल कितनी हड्डियां होती हैं? यहाँ पे हमारी उनतीस, उनतीस हड्डियां पाई जाती हैं। इनमें से आठ हमारी खोपड़ी के अंदर होती हैं, चौदह हमारे चेहरे के अंदर होती हैं और छह हमारी कहाँ पे होती हैं? कानों के अंदर। तीन तीन हड्डियां होती हैं दोनों कानों के अंदर, अट्ठाईस, और एक हमारे गले के अंदर होती है हड्डी। तो टोटल उनतीस हड्डियां होती हैं हमारे शरीर के ऊपरली भाग में, यानी कि हमारे सिर में लगा सकते हो आप टोटल। कौन सा कीट काला अजर रोग पैदा फैलाता है? काला अजर रोग ये कौन सा कीट फैलाता है? ये सैंड फ्लाई फैलाती है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है एग्जाम के अंदर। गुर्दे के आंतरिक हिस्से को क्या कहा जाता है? गुर्दे के आंतरिक हिस्से को बोलते हैं मेडुला। और यहीं पे दोस्तों एक क्वेश्चन और बनता है, जो इसकी इकाई होती है, यूनिट होती है सबसे छोटी, इनको बोलते हैं नेफ्रॉन। नेफ्रॉन बोलते हैं जो किडनी के अंदर होती हैं। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? काफी इजी क्वेश्चन है, ये बोलते हैं पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड को। क्यों? क्योंकि ये बाकी सारी ग्लैंड के ऊपर कंट्रोल रखती है, इसलिए इसको मास्टर ग्रंथि बोला जाता है। नेक्स्ट है, आपातकालीन ग्रंथि किसे कहा जाता है? ये बोलते हैं एड्रीनल ग्लैंड को। किसी भी इमरजेंसी टाइम के अंदर जो हार्मोन रिलीज करती है, ये वही ग्लैंड होती है, एड्रीनल ग्लैंड। चिकनगुनिया किसके द्वारा फैलता है? चिकनगुनिया फैलता है एडिज मच्छर के द्वारा। नेक्स्ट है, रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? ये हमने डिस्कस किया था, विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होता है, यानी रात के अंदर दिखना बहुत कम हो जाता है इस रोग के अंदर। मानव शरीर में ग्लूकोज की अधिकता होने पर वह किस रूप में संग्रहित होता है? अगर ग्लूकोज ज्यादा हो जाए तो वो ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर होता है हमारे शरीर में। पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? काफी इजी है, जाइलम के द्वारा पौधों में जल का परिवहन होता है, यानी जल जो है जड़ों से ऊपर की तरफ जाता है, किसके द्वारा? जाइलम के द्वारा। और जो फूड है वो फ्लोएम के द्वारा जाता है दोस्तों, फूड यानी कि फ्लोएम और जल जाइलम। मांसपेशी प्रणाली की संरचना, कार्यों, विकारों और रोगों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? अगर मांसपेशियों में कोई विकार आ जाए, कार्य ठीक से ना करे और इसके रोगों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं मायोलॉजी या पेशी विज्ञान। नेक्स्ट है, रुबेला रोग किससे फैलता है? ये फैलता है दोस्तों वायरस से। रुबेला रोग वायरस से फैलता है। फेफड़ों में स्थित छोटी वायु थैलियों को क्या कहा जाता है जो गैसीय विनिमय के लिए जिम्मेदार होती है? यानी गैस एक्सचेंज जो होता है फेफड़ों से, उन वायु थैलियां होती हैं उनको क्या कहा जाएगा? उनको बोलते हैं वायु कोष्ठिका या एल्वियोली। इंग्लिश में एल्वियोली और हिंदी के अंदर वायु कोष्ठिका इनको बोला जाता है। भोजन या स्टार्च के भंडारण हेतु पौधों की कोशिकाओं में पाया जाने वाला एक रंगहीन कोशिकांग कौन सा है? यहाँ पे दोस्तों रंगहीन आएगा, जिसका कोई कलर नहीं होता, तो वो होता है ल्यूकोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट एक कलरलेस कोशिकांग होता है जो कि भोजन या स्टार्च के भंडारण हेतु पौधों की कोशिकाओं में पाया जाता है।
नेक्स्ट है जापानी इंसेफ्लाइटिस। जापानी इंसेफ्लाइटिस के लिए वायरस हमारे शरीर में किस माध्यम से प्रवेश करता है? एक बीमारी का नाम है दोस्तों जापानी इंसेफ्लाइटिस। तो ये मच्छर के काटने से एक वायरस होता है जो हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता है। रेड डाटा पुस्तक में किसकी सूची शामिल होती है? रेड डाटा एक बुक होती है जिसके अंदर उन पौधों या जानवरों को सूचित किया जाता है जो लुप्त होने की कगार पर होते हैं, इंडेंजर्ड जो स्पीसीज होती हैं उनको इस बुक के अंदर लिखा जाता है। लाइकेन किन दोनों के बीच एक संबंध है? ये भी काफी आसान क्वेश्चन है, काफी बार पढ़ा होगा आपने। शैवाल और कवक के बीच एक संबंध, मतलब सहजीवी संबंध होता है, जिसको क्या बोलते हैं? लाइकेन बोलते हैं। फाइलेरिया का क्या कारण होता है? ये एक रोग है, ये किस कारण होता है? ये पैरासाइट की वजह से होता है, जिसको हिंदी में परजीवी बोलते हैं। किस पक्षी के सिर के सामने इंसानों की तरह आंखें होती हैं? तो ये उल्लू होता है जिसकी आंखें बिल्कुल सामने होती हैं जैसे इंसानों की होती हैं। रक्त का तरल भाग क्या कहलाता है? रक्त का जो लिक्विड पार्ट है उसको क्या बोलते हैं? उसको प्लाज्मा बोलते हैं, जो कि 55% होता है। अब जैसे यहाँ पे ब्लड होता है दोस्तों, ब्लड किस किस से बनता है? यहाँ पे आता है सबसे पहले प्लाज्मा और यहाँ पे आती हैं ब्लड सेल्स। ब्लड सेल्स के अंदर <clears throat> क्या क्या होती हैं? Red blood cell, white blood cell और यहाँ पे प्लेटलेट्स हमारी होती हैं। प्लाज्मा के अंदर भी जैसे यहाँ पे वाटर होता है, यहाँ पे हम प्रोटीन भी होते हैं और कुछ मिनरल्स भी यहाँ पे होते हैं, और ये 55% होता है टोटल ब्लड का क्या? प्लाज्मा। आगे मस्तिष्क के कितने प्रमुख भाग होते हैं ये आपको पता ही है। मस्तिष्क के टोटल तीन मुख्य भाग होते हैं। पीयूष ग्रंथि द्वारा कौन सा हार्मोन स्रावित किया जाता है? तो पीयूष ग्रंथि दोस्तों ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन स्रावित करती है। हार्मोन का नाम ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो पीयूष ग्रंथि है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, वो कौन सा हार्मोन रिलीज करती है? Luteinizing hormone. नेक्स्ट है, किस विज्ञान को जीव विज्ञान के जनक के रूप में जाना जाता है? तो वो वैज्ञानिक है अरस्तु, एरिस्टोटल। बोमेन कैप्सूल किसका भाग होता है? बोमेन कैप्सूल दोस्तों किडनी का भाग होता है, जिसको गुर्दे बोलते हैं हिंदी के अंदर। मलेरिया किसके कारण होता है? मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ के कारण। काफी इंपॉर्टेंट है, किसके कारण फैलता है मलेरिया? प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ के कारण। किसे ग्रीन प्रोटोजोआ भी कहते हैं? तो युगलेना है एक प्रोटोजोआ, इसे ग्रीन प्रोटोजोआ के नाम से भी जाना जाता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2022 के अंदर पूछा गया था रेलवे के एग्जाम में। विटामिन ए किस सब्जी में प्रचुर मात्रा में होता है? विटामिन ए होता है दोस्तों गाजर में, सबसे प्रचुर मात्रा में होता है गाजर में। उसके बाद ये मछली के अंदर भी मिलता है और जो पीले फल होते हैं उनके अंदर भी ये विटामिन पाया जाता है, विटामिन ए। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं? तो 20 दांत ऐसे होते हैं जो दो बार विकसित होते हैं। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? यानी कि जो डाइजेशन की जो क्रिया होती है वो सबसे ज्यादा किस भाग के अंदर, किस अंग के अंदर संपन्न होती है? वो छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर सबसे ज्यादा पाचन होता है। मनुष्य में पाचन क्रिया शुरू कहाँ पे होती है? डाइजेशन कहाँ पे स्टार्ट होता है? तो हमारे मुंह के अंदर ही डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, जैसे ही खाना मुंह के अंदर जाता है।
सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र यानी कि ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम का अध्ययन किसने किया था? ये विलियम हार्वे ने किया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसने किया था? विलियम हार्वे ने। पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर होता है दोस्तों जो जब मतलब किसकी धड़कन धड़कन होती है किसी मरीज की वो कम हो जाती है तो पेसमेकर लगाया जाता है दिल की धड़कन बढ़ाने या स्टार्ट करने के लिए। यहाँ पे पूछा गया कि पेसमेकर का कार्य क्या है, तो दिल की धड़कन को प्रारंभ करना पेसमेकर का कार्य होता है। नेक्स्ट है, किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब या ब्लड प्रेशर कहते हैं? तो ये आएगा धमनी, यानी धमनी की जो भित्तियां या दीवार होती हैं, धमनी को बोलते हैं दोस्तों आर्टरी। अब आर्टरी और वेन्स में क्या फर्क है? मेन फर्क यही है कि जो आर्टरी होती हैं वो थोड़ी साइज में मोटी होती है, मतलब जैसे हमारे शरीर में नसें होती हैं तो जो मोटी नसें होती हैं, जैसे हमारे गले में एक नस होती है वो दिखती है बिल्कुल मोटी, और हाथ में भी जो मोटी नसें होती हैं उनको आर्टरी बोला जाता है, जो ब्लड को लेके जाती हैं, यहाँ से हमारे हार्ट से पूरे शरीर में ब्लड को लेके जाती हैं, इनको आर्टरी बोलते हैं। जो आर्टरी की दीवारों पर जो ब्लड होता है वो प्रेशर लगाएगा ना, उसी को क्या बोलते हैं? ब्लड प्रेशर बोला जाता है। और जो पतली होती है उनको दोस्तों वेन्स बोलते हैं, वेन्स। इनके थ्रू जो होता है हमारा ब्लड पूरे शरीर से वापस आता है हार्ट की तरफ, वेन्स के थ्रू, और आर्टरी के थ्रू ये जाता है पूरे शरीर में। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? लोहा। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पे होता है? ये शुद्धिकरण होता है दोस्तों किडनी में। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो जहां पे सबसे ज्यादा डाइजेशन होगा वहीं से सबसे ज्यादा पोषक तत्व क्या होंगे? अवशोषित होंगे। उनको छोटी आंत में, छोटी आंत में क्योंकि सबसे ज्यादा डाइजेशन होता है ना, तो वहीं से इनको अब्जॉर्ब किया जाता है, अवशोषित किया जाता है। लार में कौन सा एंजाइम होता है? वेरी इंपॉर्टेंट, लार में होता है टायलिन। टायलिन एंजाइम लार के अंदर होता है। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? तो एंजाइम्स होते हैं काफी टाइप के, इनकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है खाने को पचाने के लिए। लार किसके पाचन में सहायक होती है? जो लार होती है इसके अंदर क्या होता है? टोइलिन, और ये स्टार्च को पचाने में सबसे ज्यादा सहायक होती है। स्टार्च क्या होता है दोस्तों? जब काफी सारे ग्लूकोज के एलिमेंट मिलके एक नया एलिमेंट बनाते हैं, ठीक है, उसको बोल देते हैं स्टार्च। बहुत सारे हजारों मतलब बॉन्ड बना के जो ग्लूकोज के एलिमेंट होते हैं, जब ये मिल जाते हैं, बॉन्ड बना लेते हैं, तब स्टार्च बनता है। मानव के आमाशय में डैश उत्पन्न होता है जो भोजन के पचाने में सहायक होता है, तो कौन सा एसिड होता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है दोस्तों हमारे पेट के अंदर। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जो कि किडनी के अंदर होती है, हमने अभी पढ़ा था, इसको बोलते हैं डायलिसिस। ये खून के शुद्धिकरण की एक प्रक्रिया होती है। पेप्सिन बदल देता है किसको? प्रोटीन को किसमें? पॉलीपेप्टाइड में। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में कौन बदलता है? ये पेप्सिन बदलता है।
पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाते हैं? पाचन क्रिया जो होती है प्रोटीन किसमें बदल जाते हैं? ये अमीनो एसिड में बदल जाते हैं जब हमारा भोजन पचता है। वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? ये है दोस्तों यकृत या लीवर। लीवर क्या काम करता है? मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट्स को जमा करता है। पित्त या बाइल, बाइल होता है दोस्तों, ये कहाँ पे पैदा होता है? ये लीवर के अंदर पैदा होता है। जमा कहाँ पे होता है? पित्ताशय, जिसको हम गाल ब्लैडर बोलते हैं, वहां पे बाइल जूस इकट्ठा होता है, जमा होता है। मानव शरीर में हृदय का क्या कार्य है? इसका पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य होता है। जैसे कोई मोटर होती है, मोटर हम छोड़ देते हैं पानी के अंदर, टुल्लू पंप जिसको बोलते हैं, और वो पानी खींच के फिर, फिर हमारे तक पहुंचाता है, वो पंप जो होता है। इसी तरीके से हमारा हार्ट है, ये एक पंपिंग स्टेशन की तरह है। ये पूरे हर जो शरीर में ब्लड को पंप करके भेजता है। अच्छे तरीके से जिसका हार्ट काम करेगा वही पूरे शरीर में ब्लड को भेज पाएगा। जो हार्ट अटैक <clears throat> हार्ट अटैक वगैरह होते हैं वो इसी वजह से होते हैं क्योंकि उनका हार्ट ठीक से काम नहीं कर पाता, वहां पे ज्यादा खून को शरीर में वो नहीं भेज पाता, या फिर जो खून वापस आता है वो अच्छे तरीके से उतनी मात्रा में नहीं आ पाता हमारे हार्ट के अंदर। रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? ये होता है हीमोग्लोबिन के कारण। काफी इजी क्वेश्चन है। हीमोग्लोबिन में क्या होता है? हीमोग्लोबिन में लोहा होता है। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? वेरी इंपॉर्टेंट, ऑक्सीजन का परिवहन करना। जो ऑक्सीजन पूरे शरीर में जाती है हमारे खून के थ्रू, वो हीमोग्लोबिन के कारण ही जाती है। जिसके अंदर हीमोग्लोबिन कम होगा, अच्छे तरीके से पूरी ऑक्सीजन शरीर में नहीं पहुंचेगी और थकावट सबसे ज्यादा उसको होगी। तो ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? आरबीसी का। आरबीसी यानी कि red blood cell. Red blood cell के अंदर सबसे ज्यादा क्या पाए जाते हैं? हीमोग्लोबिन पाए जाते हैं, जो कि ऑक्सीजन को हमारे पूरे शरीर में घुमाता है। हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है ये हमें अभी पढ़ा, ऑक्सीजन को ले जाना। नेक्स्ट है, किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? लोहित कोशिकाओं द्वारा। लोहित कोशिका इन्हीं को बोलते हैं दोस्तों, रेड ब्लड सेल को। रेड ब्लड सेल ही हमारे शरीर में ऑक्सीजन ले जाती है। क्यों? क्योंकि इनके अंदर क्या होता है? हीमोग्लोबिन इन्हीं के अंदर पाया जाता है। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट करता है तो प्रतिक्रिया कौन आरंभ करता है? यानी कि जब कोई फॉरेन एलिमेंट उनको बोलते हैं, कोई वायरस हो गया, कोई बैक्टीरिया, ठीक है, वो शरीर में आता है तो प्रतिक्रिया कौन स्टार्ट करता है? वो व्हाइट ब्लड सेल प्रारंभ करते हैं। ये दोस्तों हमारे जो इम्यून सिस्टम होता है उसके अंदर व्हाइट ब्लड सेल होती हैं जो हमारे शरीर को बाहरी बीमारियों से बचाती हैं। जैसे ही कोई बाहर से वायरस बैक्टीरिया वगैरह आता है तो व्हाइट ब्लड सेल के अंदर जो होते हैं मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, मोनोसाइट को छोड़ दीजिए, लिम्फोसाइट जो होते हैं वो यहाँ पे एंटीबॉडी का निर्माण करते हैं। एंटीबॉडी जो इनसे लड़ते हैं, जो बाहर से आते हैं इनको बोलते हैं एंटीजन, और जो ये बनाते हैं व्हाइट ब्लड सेल इनको बोलते हैं एंटीबॉडी।
नेक्स्ट है, लाल रक्त कणिकाएं या आरबीसी कहाँ पे बनते हैं, कहाँ उत्पन्न होते हैं? ये अस्थि मज्जा या इसको बोन मैरो बोलते हैं, बोन मैरो के अंदर ये बनते हैं। किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है, यानी कि ये खत्म कहाँ पे होते हैं? ये स्प्लीन या प्लीहा के अंदर जाके खत्म हो जाते हैं। मानव शरीर के भीतर खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? जैसे खून होता है हमारे शरीर के अंदर वो जमता नहीं है, क्यों? क्योंकि वहां पे हिपेरिन होता है। हिपेरिन दोस्तों खून को जमने से रोकता है, एंटीकोगेंट इसको बोलते हैं हिपेरिन को। रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होते हैं? रुधिर मतलब खून, खून के प्लाज्मा होता है, इसके अंदर एंटीबॉडी किसके द्वारा निर्मित होती है? ये लिम्फोसाइट के द्वारा बनती है एंटीबॉडी, जो हमने ऊपर डिस्कस किया। जो डब्ल्यूबीसी होता है ना, उसके अंदर लिम्फोसाइट और मोनोसाइट होते हैं। जो लिम्फोसाइट है ये एंटीबॉडी बनाते हैं, एंटीबॉडी। और एंटीबॉडी क्या होते हैं? जो बाहर से एंटीजन आते हैं उनसे बचने के लिए, बीमारियों से बचने के लिए एंटीबॉडी की हमें जरूरत पड़ती है, तो ये उनको मारकर खत्म कर देते हैं एंटीजन को, व्हाइट ब्लड सेल। एंटीजन एक ऐसा पदार्थ है जो क्या करता है, प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देता है। प्रतिरक्षी बोलते हैं दोस्तों हिंदी में एंटीबॉडी को। एंटीबॉडी के निर्माण को बढ़ावा देता है, क्योंकि जब बाहर से एंटीजन आएंगे ना तभी तो फिर एंटीबॉडी बनाएगा डब्ल्यूबीसी, तो ये एंटीबॉडी के निर्माण को बढ़ावा देते हैं। कौन? एंटीजन। आयोडीन युक्त हार्मोन कौन सा होता है? ये होता है थायरोक्सिन। थायरोस, थायरोक्सिन हार्मोन के अंदर दोस्तों आयोडीन पाया जाता है। पौधों और जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संचित होते हैं? ये स्टार्च और ग्लूकोज के रूप में संचित होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स। दिल का दौरा किस कारण से होता है? हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी, यानी जब जो हमारा हार्ट होता है उसके अंदर जब खून की कमी हो जाती है, ठीक है, खून उतनी मात्रा में नहीं पहुंच पाता जितनी मात्रा चाहिए, तो उस टाइम पे दिल का दौरा पड़ता है। कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है? ब्लैक लंग यानी कि फेफड़े काले पड़ जाते हैं, जो कोयले खान में काम करते हैं उनके ब्लैक लंग जो है वो काले पड़ जाते हैं। दर्दनाक अस्थि रोग इटाई इटाई का सबसे पहले कहाँ पता चला था? ये जापान के अंदर पता चला था। इटाई इटाई दोस्तों एक दर्दनाक अस्थि रोग है, यानी कि इसके अंदर हड्डियां बहुत तेज दर्द करती हैं। अगर ये रोग हो जाता है हड्डियां मुड़ भी जाती हैं, कुबड़ापन आ जाता है, तो ये जापान में सबसे पहले पता चला था। कैडमियम प्रदूषण किससे संबंधित है? ये इटाई इटाई रोग से ही है, यानी कि शरीर में अगर कैडमियम चला जाए, जैसे पानी होता है कहीं भी, पानी के अंदर कैडमियम मिला होता है, अगर वो ज्यादा मात्रा में शरीर के अंदर चला जाए तो हमें इटाई इटाई रोग हो जाता है, काफी दर्दनाक अस्थि रोग होता है ये। चेचक के लिए टीके का आविष्कार किसने किया था? ये किया था लुई पाश्चर ने। किसका आविष्कार? चेचक के टीके का आविष्कार। श्वेत फुफ्फुस रोग पाया जाता है। सफेद श्वेत फुफ्फुस, जैसे हमने ऊपर पढ़ा था ब्लैक लंग, यहाँ पे वैसा ही है सफेद फुफ्फुस। ये किनको होता है? जो सीमेंट उद्योग के कर्मचारी होते हैं उनको ये रोग होता है, श्वेत फुफ्फुस।
एड्स विषाणु के लिए सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? वेरी इंपॉर्टेंट, ये दवा है जीडोवुडिन, जिसको ए जेड टी बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म। जीडोवुडिन सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा है एड्स विषाणु के लिए। किस सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है? तो हेपेटाइटिस बी जो पीलिया होता है ये वायरस के कारण होता है। काली मौत ब्लैक डेथ किसे कहा जाता है? प्लेग को दोस्तों ब्लैक डेथ बोला जाता है, प्लेग रोग को। डेंगू बुखार के कारण मानव शरीर में किसकी कमी हो जाती है? आप सभी को पता है, प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? हमने पढ़ा विटामिन ए का। मानव शरीर में विटामिन ए जो होता है वो कहाँ पे संचित रहता है? वो यकृत लीवर के अंदर संचित रहता है। नेक्स्ट है थायमिन क्या है? थायमिन दोस्तों विटामिन बी का ये रासायनिक नाम है, विटामिन बी का थायमिन। जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह कौन सी है? ये विटामिन बी ट्वेल्व है दोस्तों, इसके अंदर कोबाल्ट पाया जाता है। आखिरी क्वेश्चन आता है हमारा, बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं किसकी कमी की वजह से? विटामिन डी की कमी की वजह से बच्चों में जो हड्डियां हैं वो मुड़ जाती हैं। तो दोस्तों हमने हंड्रेड प्लस क्वेश्चन आज कवर किए हैं, सारे के सारे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हैं। इनको पीडीएफ से आप रिवाइज कीजिए, टेलीग्राम चैनल के ऊपर जाके पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, वहां से इन सारे क्वेश्चन को रिवाइज कीजिए। अगर कंटेंट अच्छा लगे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन के अंदर आप अपनी सलाह दे सकते हैं, बता सकते हैं कि आप क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तो जुड़े रहिए। Thank you very much.